हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करेंगे objective type MCQ क्वेश्चन है जो Indian Polity और Indian Constitution के ऊपर है। इसके बारे में हम ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये करेंगे। ये क्वेश्चन हमने कंफाइन किए हैं ओनली Historical Development है, जो Indian Constitution स्टार्ट होने से पहले की जो डेवलपमेंट है उसके ऊपर अलग-अलग एग्जामिनेशन में बहुत से क्वेश्चन आते हैं, तो उन क्वेश्चन को ठीक से अटेम्प्ट कर पाएँ तो आप इसके लिए इस वीडियो को ध्यान से देखें। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें सो that कि आपको और जो वीडियो है वो मिल सके, और साथ के साथ आप उसमें बेल के जो आइकॉन है उसमें नोटिफिकेशन के लिए उस बेल के आइकॉन को प्रेस जरूर करें। तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हम लेते हैं कि किस एक्ट के तहत गवर्नेंस थी, जो इंडिया की गवर्नेंस थी वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर आ गई थी। तो ऑप्शन है government of India act 1858, option B Indian council act 1861, option C Indian councils act 1892 या option D government of India act 1991। तो इसका आंसर है option A government of India act 1858। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है 1858, इसके तहत जो ब्रिटिश क्राउन था उसने ईस्ट इंडिया कंपनी से जो पूरी सॉवरेनिटी थी इंडिया के ऊपर उसको अपने अंडर कर लिया था। सॉवरेनिटी क्या होती है? सॉवरेनिटी होती है आप रूल्स बनाने की आपके पास पावर है, आप एक independent rules regulations act law बना सकते हैं। तो वो जो सारी पावर थी वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी से ले ली गई थी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के तहत जो पावर थी क्राउन की वो किसके द्वारा एक्सरसाइज की जाती थी, उनकी जो पावर थी वो कौन यूज करता था, किसके द्वारा वो यूज की जाती थी। तो ऑप्शन ए है council of India, option B है गवर्नर जनरल, ऑप्शन सी है secretary of the state, option D है executive काउंसिल। तो इसका आंसर है option C the secretary of the state. जो क्राउन की पावर थी वो सेक्रेटरी द्वारा एक्सरसाइज की जाती थी with the assistant of council of 15 member, जो काउंसिल ऑफ इंडिया के नाम से जानी जाती थी। सेक्रेटरी था वो ब्रिटिश पार्लियामेंट की तरफ रिस्पॉन्सिबल था और ये गवर्न करता था सेक्रेटरी पूरे इंडिया को गवर्नर जनरल के थ्रू।
नेक्स्ट है, नीचे दिए ऑप्शन में से क्या करेक्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के बारे में? क्या ये सही है? Option A, provincial government were mere agent of the government of India, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी वो सिर्फ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एजेंट थी। या ऑप्शन बी, कोई भी सेपरेशन फंक्शन था नहीं था सिविल, मिलिट्री, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर में। ऑप्शन सी, जो कंट्रोल था सेक्रेटरी का इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर वो बिल्कुल एब्सोल्यूट था, एब्सोल्यूट इन द सेंस भी टोटली सेक्रेटरी का कंट्रोल था। या ऑप्शन डी, इनमें से सारे ही। तो इसका आंसर है option D, all the above. Government of India act 1850 तहत टेरिटरी थी वो आल्दो टेरिटरी डिवाइड की गई थी प्रोविंशियल गवर्नमेंट और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। प्रोविंशियल गवर्नमेंट की जो फंक्शन थे वो रेगुलेट होते थे, सुप्रिडेंस उसकी होती, डायरेक्शन होती थी, कंट्रोल होता था, वो था गवर्नर जनरल का होता था हर तरह के मैटर के ऊपर। तो वो कहने के लिए सिर्फ एक प्रोविंशियल थे, बट वो एक एजेंट के तौर पे ही काम करते थे और पूरे का पूरा जो कंट्रोल होता था वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास ही होता था। नेक्स्ट है, government, governor general of India के ऊपर एडिशनल टाइटल वाइसराय किस एक्ट के तहत कन्फर किया गया था? वाइसराय किस एक्ट के तहत गवर्नर जनरल को एज ए एडिशनल बोला जाता था? तो ऑप्शन ए है government of India act 1858, option B है इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, ऑप्शन सी है इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 या option D government of India act 1990। तो इसका आंसर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858। जो टाइटल था गवर्नर जनरल के ऊपर वाइसराय का टाइटल था वो ब्रिटिश क्राउन की शान को और बढ़ाता था। लॉर्ड किनिंग वाज the first viceroy और उसके बाद लॉर्ड, लॉर्ड माउंटबेटन थे, वो थे last viceroy of India. Next question है मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स किस एक्ट को कहा जाता है? तो ऑप्शन ए है Indian council act 1909, option B Indian council act 1919, option C Indian council act 1892 या option D Indian council act 1861। तो इसका आंसर है option A the Indian council act 1909। Indian council act था 1909 था, वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया हुआ एक्ट था जो कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में कुछ रिफॉर्म करता था और इंडियन गवर्नमेंट्स में इन्वॉल्वमेंट थी।
इंडियन की ब्रिटिश में वो इंक्रीज हुई थी थोड़ी सी। इसको कॉमनली मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो सेक्रेटरी था स्टेट का जॉन मॉर्ले और वाइसराय ऑफ इंडिया वो था फॉर अर्ल ऑफ मिंटो। तो इन्होंने जो रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए उनको कॉमनली नाम से जाना मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस एक्ट के तहत ब्रिटिश ने इंडिया में कम्युनल इलेक्टोरेट सिस्टम का इंट्रोडक्शन किया? Electro communal system means religion base के ऊपर इलेक्शन का जो सिस्टम है वो किस एक्ट के तहत इंट्रोड्यूस किया गया था? तो ऑप्शन ए है Indian council act 1909, option B government of India act 1919 और option C Indian councils act 1892 और option D Indian council act 1861। तो इसका आंसर है option A the Indian council act 1909। तो इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 के तहत पहली बार कम्युनल रिप्रेजेंटेशन थी मुसलमान के लिए, वो एक्सेप्ट की गई थी as a separate electorate. Muslim member थे वो सिर्फ मुस्लिम वोटर के द्वारा ही इलेक्ट किए जाने थे। तो इन शॉर्ट इस एक्ट के तहत जो कम्युनलिज्म वोटिंग सिस्टम है उसको लीगलाइज कर दिया गया था। तो जो लॉर्ड मिंटो है उसको हम ये कहते हैं कि लॉर्ड मिंटो है, मिंटो थे वो फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरल थे। उनको फादर ऑफ देश में रिलीजन बेस पे इलेक्ट्रोशन, इलेक्शन करवाने के लिए लॉर्ड मिंटो को जाना जाता है। उसके बाद कौन से एक्ट को मोंटेगो चेम्सफोर्ड रिफॉर्म से जाना जाता था? तो ऑप्शन ए है इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, ऑप्शन बी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, ऑप्शन सी है द इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 या ऑप्शन डी इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है option B the government of India act 1990। इस एक्ट के तहत जो सेक्रेटरी था स्टेट का, गवर्नमेंट के ऊपर कुछ रिलैक्सेशन दी गई थी और जो पावर थी वो गवर्नर जनरल इन काउंसिल को डेलीगेट की गई थी। किस एक्ट, क्वेश्चन है किस एक्ट के तहत जो डायरसी सिस्टम है उसको इंट्रोड्यूस किया गया था? Option A government of India act 1919, option B Indian council act 1909, option C the government of India act 1935 या इनमें से कोई भी नहीं। तो आंसर है option A the government of India act 1999।
इस एक्ट के तहत जो प्रोविंशियल सेटअप है उसमें एक नया फीचर जो था वो ऐड किया गया था, जिसको डायरसी सिस्टम से डबल गवर्नमेंट के नाम से जाना जाता था। इसमें जो सब्जेक्ट थे एडमिनिस्ट्रेशन के उनको डिवाइड कर दिया गया, सेंट्रल और प्रोविंशियल कैटेगरी में उनको डिवाइड किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड प्रपोजल है वो रिलेट करता है ऑप्शन ए सोशल रिफॉर्म के साथ, ऑप्शन बी एजुकेशनल रिफॉर्म के साथ, option C reforms in public police administration या ऑप्शन डी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स। तो आंसर है ऑप्शन डी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म के। मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट थी, उनकी वजह से एक्ट बना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 99। इसमें सब्सटेंटिव चेंज किए गए थे, जो सिस्टम था, एग्जिस्टिंग सिस्टम चल रहा था, उसमें एक सब्सटेंटिव चेंजेस लाए गए, रिलैक्सेशन दी गई गवर्नमेंट के कंट्रोल में। तो इंडियन लेजिस्लेचर में ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन इंडिया को दी गई, डायरसी सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत फेडरल कोर्ट का सेटअप किया गया था, तो फेडरल कोर्ट की जुरिस्डिक्शन क्या थी? तो ऑप्शन ए है ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन थी इसकी, ऑप्शन बी एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन थी, ऑप्शन सी अपीलेंट जुरिस्डिक्शन थी, या option D all the above. ये ऑप्शन थोड़ा टाइपिकल टाइपिंग की वजह से थोड़ा ऊपर नीचे चले गए हैं, तो आप इसको as it A B C और डी इस कॉन्सिक्वेंसेस में ही देखें। तो इसका आंसर है option D all the above. जो फेडरल कोर्ट थी जो सेटअप की गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत, उसमें तीन जुरिस्डिक्शन ही थी, original, advisory jurisdiction, appellate jurisdiction. Federal court of India थी वह एक जुडिशियल बॉडी थी जो एस्टेब्लिश की गई थी 1937 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत, जिसके पास ओरिजिनल, अपीलेंट और एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन थी। फेडरल कोर्ट ने काम किया जब तक सुप्रीम कोर्ट जो प्रेजेंट है इंडिया की वो एस्टेब्लिश नहीं हो गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो एस्टेब्लिश हुई थी वो 1950 में हुई थी, तब तक फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया ने एज ए जुडिशियल बॉडी काम किया था। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर। तो everyone, thank you for watching this video, thank you.